अरब सागर में यमन के पास फिर से एक जहाज पर ड्रोन अटेक हुआ है इसके बाद जहाज में आग भी लग गई इस पर सवार 23 में से 22 टू मेंबर भारती हैं एक बंगला देशी नागरिक है वहीं भारती नौ सैना ने मदद के लिए युद्ध पोत भीचा है जानकरी कनूसार 26 जन्वरी की रात को ये हादिसा हुआ वहीं पहले खबर थी कि जहाज के पास भारती नौ सैना का जहाज पहुँच रहा है अब भारती नौ सैना ने पुष्टी की है कि अदन की खाड़ी में M.V. मालिन लौंडा नाम के इस जहाज पर हुए हमले के बाद INS विशाका पटनम को मदद के लिए भीचा गया है वहीं अटैक के तुरंत बाद जहाज ने मदद के लिए सिगनल भी भीचा था